The dress. आज की कहानी एक ऐसे ड्रेस की कहानी है, जिस ड्रेस को जो भी लड़की पहनती है, उसको उसकी एक बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है और कई बार तो उसे अपनी इज़्ज़त तक देनी पड़ जाती है। अब आखिर क्या है उस ड्रेस में, ये जानने के लिए वीडियो में बने रहें। फ़िल्म की कहानी शुरू होती है। हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जिसका नाम स्टीव होता है। स्टीव अभी नींद से जागा हुआ होता है और वो देखता है कि उसकी गर्लफ्रेंड बाहर जाने के लिए तैयार हो रही थी। असल में स्टीव की गर्लफ्रेंड एक एयर होस्टेस थी। अब स्टीव उससे पूछता है कि तुम वापस कब तक आओगी? अब उसको जवाब देते उसकी गर्लफ्रेंड कहती है, अब मैं कभी वापस नहीं आऊँगी। तभी स्टीव का फ़ोन बजना शुरू हो जाता है और जैसे स्टीव उस फ़ोन को उठाता है, वो देखता है फ़ोन पर उसका बॉस था, जो कि उससे कहता है, तेरी नौकरी बहुत ही जल्द जाने वाली है, क्योंकि तेरे भेजे हुए डिज़ाइन क्लाइंट्स को पसंद नहीं आए और अगर तू अपनी जॉब को बचाना चाहता है तो जल्दी से एक नया डिज़ाइन तैयार करके भेज। अब उसका बॉस इतना बोलकर फ़ोन को काट देता है। अब स्टीव की गर्लफ्रेंड कहती है, क्योंकि तुम्हारा डंडा इतना ज़्यादा छोटा और ढीला है कि वो मेरी गुफा को शांति नहीं कर पाता, इसलिए मैं तुम्हें हमेशा के लिए छोड़कर जा रही हूँ। अब स्टीव को इतना सुनाने के बाद उसकी गर्लफ्रेंड वहाँ से अपना सामान लेकर चली आती है। अब स्टीव को अपने घर के बाहर एक शोर सुनाई देता है, जिसे देखने के लिए जब वो खिड़की के पास जाता है तो वो देखता है कि उसके पड़ोस में झगड़ा हो रहा होता है। असल में स्टीव के पड़ोस में एक इंडियन फैमिली रहती है, जो कि अपने घर में रिनोवेशन का काम करवा रही होती है, लेकिन काम कर रहे वर्कर्स से कुछ गलती हो जाती है, जिस वजह से उस फैमिली का मुखिया संजू वर्कर्स से झगड़ा कर रहा होता है। अब हम देखते हैं संजू की वाइफ झगड़ा रुकवाने की कोशिश करने लगती है और संजू को लेकर घर के अंदर जाने लगती है। हम देखते हैं संजू की बीवी ने एक सूट पहना हुआ था और ये चीज़ स्टीव भी नोटिस करता है और उसे सूट पर बना हुआ एक डिज़ाइन बहुत ज़्यादा पसंद आता है, इसलिए वो बिना देर किए अपना कैनवस निकालता है और उस डिज़ाइन को बनाना शुरू कर देता है और थोड़ी देर में वो उस डिज़ाइन को तैयार कर लेता है। अब वो अपने बॉस को उस डिज़ाइन को दिखाता है और उसके बॉस को भी उसका डिज़ाइन बहुत ज़्यादा पसंद आता है, इसलिए उसका बॉस उस डिज़ाइन को फाइनल करके आगे भेज देता है। और हम देखते हैं थोड़े ही दिनों में वो डिज़ाइन अब कपड़ों पर छपना शुरू हो जाता है और उन कपड़ों से कुछ ड्रेसेस को तैयार किया जाता है, जिसके बाद जल्दी ही वो ड्रेसेस एक शहर से होते हुए दूसरे शहर में चली गई, जिसके बाद ये बिकने के लिए बहुत सारे स्टोर्स में पहुँच जाती हैं। अब हमें एक दिन का सीन दिखाया जाता है और एक जीवा नाम की औरत स्टोर में मौजूद इस ड्रेस को देख लेती है, जिसे देखकर जीवा को तुरंत ही ये ड्रेस पसंद आ गई और जीवा के साथ उसका पति भी था जिसे ड्रेस अच्छी लगती है, इसलिए अब जीवा उस ड्रेस को खरीद लेती है और वापस अपने घर आ जाती है। हम देखते हैं अपने घर आकर ये दोनों बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी इनके दरवाजे पर कुछ लोग आ जाते हैं। अब उन्हें देखने के लिए जैसे ही जीवा का पति दरवाजे को खोलता है तो उसे अपने सामने दो बदमाश हाथ में बंदूक लिए दिखाई देते हैं। अब वो उससे पैसे मांगते हैं। जीवा उस समय चाय बना रही थी और उसे इस बारे में कोई जानकारी नहीं थी कि वहाँ क्या हो रहा है। हम देखते हैं जीवा का पति उन बदमाशों को घर से पैसे निकाल कर दे देता है, जिसके बाद वो बदमाश वहाँ से भाग जाते हैं। अब जीवा के हस्बैंड को कुछ गिरने की आवाज़ सुनाई देती है, जिसे देखने जब वो घर के अंदर जाता है तो वो देखता है जीवा टेबल के नीचे गिरी हुई थी। हम देखते हैं वो खुद ही चेयर से नीचे गिर गई थी, जिस वजह से उसकी ड्रेस के ऊपर चाय गिर गई और उसकी नई नवेली ड्रेस खराब हो जाती है। अब जीवा थोड़ा आराम करना चाहती थी, इसलिए अपने बिस्तर पर आकर लेट जाती है और वो अपने पति से उसकी न्यू ड्रेस को धोने को कहती है, क्योंकि अगर निशान ज़्यादा देर तक कपड़े पर रहा तो वो सूख जाएगा और जल्दी नहीं हटेगा। इसलिए उसका पति ऐसा ही करता है, वो उसके ड्रेस को धो देता है और उसे सुखाने के लिए बाहर टांग देता है। हम देखते हैं हवा काफ़ी तेज थी, जिस वजह से ड्रेस हवा में उड़ जाती है। अब हवा का बहाव इतना ज़्यादा तेज था कि वो ड्रेस उड़ते उड़ते जुआ के घर से बहुत ज़्यादा दूर आकर किसी और के घर में गिरती है। हम देखते हैं वो ड्रेस जिस घर में गिरती है, वहाँ एक माली होता है, जो कि उस ड्रेस को उठा लेता है और उस ड्रेस को उसी घर की एक मेड के पास लेकर जाता है, जिसका नाम रूबी होता है। असल में दोनों एक ही घर में काम किया करते थे, जहाँ रूबी घर की साफ़ सफ़ाई करती है और माली गार्डन और बगीचा देखता है। अब वो रूबी से पूछते हुए कहता है कि क्या ये ड्रेस तुम्हारी है? अब उसे जवाब देते हुए रूबी मना कर देती है, जिस पर वो माली उस ड्रेस को लेकर आसपास के पड़ोसियों के घर जाने लगता है, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि ये ड्रेस आसपास में रहने वाले किसी पड़ोसी की होगी। लेकिन हर जगह पूछने के बाद उसे हर तरफ़ से सिर्फ़ यही जवाब मिल रहा था कि ये ड्रेस उनकी नहीं है। अब हम देखते हैं कि माली वो ड्रेस रूबी को ही दे देता है, जिस पर रूबी जब उस ड्रेस को देखती है तो उसे वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। हम देखते हैं रूबी उस ड्रेस को पहन लेती है और एक ट्रेन में बैठकर अपने घर जाने लगती है। असल में उसने अपना आज का काम खत्म कर लिया था और अब वो घर जा रही है। इसी दौरान ट्रेन का टीटी वहाँ पर आ जाता है और रूबी की टिकट देखने लगता है। असल में इस टीटी का नाम हैरी है और जब वो रूबी की ड्रेस को देखता है तो उसे रूबी की ड्रेस बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है, जिस वजह से वो उसकी तरफ़ अट्रैक्ट होने लगता है। इसलिए अब वो टीटी अपने बड़े ऑफिसर से हाफ़ डे की छुट्टी मांग लेता है। ये कहते हुए कि उसे अगले स्टेशन पर ही कुछ काम है। अब हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है और हम रूबी को देखते हैं, जो कि अपने घर आ जाती है। हम देखते हैं रूबी के घर में ऑलरेडी एक आदमी मौजूद था, जो कि पेंटिंग बना रहा होता है। असल में रूबी का हस्बैंड है, जो कि एक पेंटर है। अब रूबी उसे अपनी न्यू ड्रेस दिखाती है, लेकिन विलियम अपने काम पर ही फोकस था और वो उस पर ध्यान नहीं देता, जिसके बाद हम देखते हैं रूबी खाना बनाने लगती है और विलियम अब भी पेंटिंग बना रहा था। अब विलियम जो पेंटिंग बना रहा था, उस पेंटिंग में उसने एक लड़की की ड्राइंग को बनाया हुआ होता है। अब उस लड़की की जो ड्रेस थी, उसे उसके लिए एक डिज़ाइन चाहिए था और जब वो रूबी की ड्रेस देखता है तो उसे उस ड्रेस का डिज़ाइन इतना ज़्यादा पसंद आता है कि वो उसे अपने पेंटिंग में इस्तेमाल कर लेता है। अब रात को खाना खाकर रूबी विलियम का बिस्तर में इंतज़ार करने लगती है, क्योंकि वो चाहती थी कि आज रात विलियम उसे प्यार करे, उसकी गुफा को शांत करे। लेकिन हम देखते हैं विलियम उसकी तरफ़ ध्यान नहीं देता और टहलने के लिए बाहर चला जाता है। अब हमें उसी घर में उसी टीटी को दिखाया जाता है, जिसे हमने ट्रेन में देखा था, जो कि रूबी के घर के अंदर ही छुपा हुआ है। विलियम के जाते ही हैरी रूबी के बिस्तर में आ जाता है। अब रूबी को ऐसा लगता है कि वो उसका पति है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। लेकिन जब वो देखती है कि वो उसका पति नहीं, बल्कि वही टीटी है जो कि उसे ट्रेन में मिला था तो वो घबरा जाती है। अब हैरी उसके मुँह पर हाथ रख देता है और उसे समझाना शुरू कर देता है कि मैंने तुम्हें ट्रेन में देखा था और तुम मुझे बहुत ज़्यादा सुंदर लगी, इसलिए मैंने तुम्हारा पीछा किया और यहाँ तुम्हारे घर आ गया। अब हम देखते हैं रूबी को आज प्यार करने का मन कर रहा था, लेकिन उसका पति बाहर चला गया, इसलिए अब रूबी टीटी की बात मान जाती है और उसका साथ देने लगती है और प्यार करने लगती है। लेकिन थोड़ी देर बाद रूबी का पति विलियम वापस घर आ जाता है, जिस वजह से हैरी को बेड के नीचे छुपना पड़ता है और जैसे ही उसे मौका मिलता है वो खिड़की से बाहर निकल जाता है। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है और हम हैरी और रूबी को वापस से एक साथ देखते हैं। हैरी उसे प्यार करना चाहता था क्योंकि कल रात विलियम के आ जाने से इनका प्यार अधूरा रह गया, इसलिए अब हैरी उसे खाली घर में ले जाता है और रूबी से झूठ कहता है कि ये घर उसी का है। और जब ये दोनों प्यार कर ही रहे होते हैं तभी उस घर की असली मालकिन घर के अंदर आ जाती है और इन दोनों को चोर समझने लगती है और उन्हें गन पॉइंट पर ले लेती है। लेकिन तभी हैरी उस औरत के ऊपर हमला करके उससे लड़ने लगता है, जबकि रूबी वहाँ से जान बचाकर भाग जाती है। अब हम देखते हैं रूबी अपने घर वापस आ जाती है और थोड़ी देर आराम करती है, जिसके बाद वो उस ड्रेस को भिखारियों को दे देती है। असल में रूबी को ऐसा लग रहा था कि वो ड्रेस मनहूस है। अगर उस दिन वो उस ड्रेस को ना पहनती तो उसे वो टीटी नोटिस नहीं करता और उसके पास नहीं आता और ना ही वो मुसीबत में पड़ती। अब हमें कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है और हम देखते हैं ये ड्रेस आज एक लीविया नाम की लड़की के पास पहुँच गई थी। अब उस ड्रेस को पहनकर वो भी एक ट्रेन में जा रही होती है और इस ट्रेन में तुक्के से हैरी ही उस ट्रेन का चेकर होता है, जो कि टिकट चेक कर रहा था। लीविया की खूबसूरती के साथ साथ इस बार भी वो उस ड्रेस को देखकर अट्रैक्ट हो जाता है। थोड़ी देर बाद लीविया ट्रेन से उतर जाती है और उस ड्रेस को पहनकर अपने घर की तरफ़ बढ़ने लगती है। इस बार भी हैरी लीविया का पीछा करता है ताकि उसे प्यार कर सके। असल में हैरी एक दिमागी रोगी था और उसे वो ड्रेस इतनी ज़्यादा पसंद आ गई थी कि जो भी लड़की उस ड्रेस को पहनती, वो उसकी तरफ़ अट्रैक्ट हो जाता था। लीविया अपने पेरेंट्स के साथ रहा करती थी। हम देखते हैं अगले दिन लीविया के पेरेंट्स को कुछ काम था, जिस वजह से उन्हें दो दिनों के लिए शहर से बाहर जाना था और वो चले जाते हैं। और हम देखते हैं अब लीविया दो दिनों के लिए घर में अकेली थी। हम देखते हैं लीविया अपने घर के काम में बिज़ी हो जाती है और इसी बीच हैरी उसके घर आ जाता है, जो कि लीविया से बोलता है कि मैं बहुत दूर से यहाँ पर आया हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगी है, क्या तुम मुझे एक गिलास पानी दे सकती हो? अब उसकी बात सुनकर लीविया पानी लेने के लिए अंदर चली आती है। अब हैरी मौका देखकर अंदर घुस जाता है। अब जब लीविया उसे इस तरीके से अपने करीब देखती है तो घबरा सी जाती है, लेकिन हैरी पानी पीकर वहाँ से चुपचाप चला जाता है। अब हमें रात का सीन दिखाया जाता है और हम देखते हैं लीविया टीवी देख रही थी और टीवी देखने के बाद जब लीविया सोने के लिए अपने बेडरूम में जाती है तो वहाँ हैरी आ जाता है, जो कि उसके घर में ऑलरेडी छुपा हुआ था। अब वो लीविया को पकड़ लेता है और उससे कहता है, मुझे पता है कि तुम घर में अकेली हो और मैं बस तुम्हें प्यार करना चाहता हूँ। मैं तुमसे प्यार करके चुपचाप यहाँ से चला जाऊँगा और अगर तुमने मुझे मना किया तो मैं तुम्हें जान से मार दूँगा। अब अपनी जान बचाने के लिए लीविया उसकी बात मान लेती है, जिसके बाद हैरी उसे उसकी ड्रेस उतारने को कहता है, जिसके बाद वो ऐसा ही करती है। फिर हैरी उसे सारी रात प्यार करता है। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है और हम देखते हैं सुबह होते ही हैरी घर से भाग जाता है। हम देखते हैं लीविया को भी ये ड्रेस मनहूस लगने लगी थी, क्योंकि उसने उसे सिर्फ़ एक ही दिन पहना था और उसे अपनी इज़्ज़त से हाथ धोना पड़ा। इसलिए अब वो भी उस ड्रेस को कूड़ेदान में फेंक देती है। हमें दिखाया जाता है कुछ दिनों बाद वो ड्रेस एक औरत को मिलती है, जो कि होमलेस थी। इस औरत का नाम मरियम था और इसके पति का नाम विंसन। ये दोनों बहुत ज़्यादा गरीब होने के साथ साथ बेघर भी थे। इनके पास रहने के लिए कोई अच्छा घर भी नहीं था, इसलिए दोनों गड्ढे के अंदर एक छपरा डालकर उसी में रहा करते थे। हम देखते हैं मौसम खराब होने की वजह से बारिश होना शुरू हो गई थी, जिस वजह से ठंड भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। मरियम की तबीयत पहले से ही बहुत खराब थी और इस बारिश की ठंड की वजह से उसकी तबीयत अब और ज़्यादा खराब होने लगी थी। हम देखते हैं इन दोनों के पास दवा तो क्या, खाने पीने तक के पैसे नहीं थे, इसलिए अब विंसन खाने पीने का बंदोबस्त करने के लिए बाहर जाता है और मरियम से थोड़ी हिम्मत रखने को कहता है। थोड़ी देर बाद बारिश रुक जाती है और विंसन वापस घर लौटता है, लेकिन हम देखते हैं वो खाने पीने का बंदोबस्त नहीं कर पाया था, और ना ही वो कहीं से दवाई ला पाया था और उसे खाली हाथ ही लौटना पड़ा। अब वो मरियम को हौसला देते हुए कहता है, तुम जल्दी ही ठीक हो जाओगी। लेकिन हम देखते हैं मरियम को बहुत ज्यादा ठंड लग रही थी, इसलिए अब विंसन कुछ लकड़ियों की मदद से आग जलाने की कोशिश करता है, लेकिन लकड़ी गीली होने की वजह से वहाँ आग तो नहीं जलती बल्कि धुआं धुआं फैल जाता है। अब विंसन रात की ठंड से बचने के लिए कुछ सूखी लकड़ियों को जमा करने लगता है और लकड़ियां लेकर जैसे वो घर वापस आता है, वो देखता है मरियम की सांसें बंद हो चुकी थी, यानी कि वो मर चुकी थी। मरियम की लाश देखकर विंसन बहुत ज्यादा रोता है। असल में इस दुनिया में इकलौती वही तो थी जो उसकी अपनी थी और अब वो भी नहीं रही। अब वो उसकी ड्रेस से एक टुकड़ा फाड़ता है और उसे अपने पास रख लेता है, जिसके बाद वो उस गड्ढे से बाहर आ जाता है और मरियम की लाश को वहीं छोड़ देता है। मरियम के प्रति अपने प्यार को दिखाने के लिए वो उस कपड़े को अपने गले में बांध लेता है। अब थोड़ी देर में वहाँ एक सरकारी एम्बुलेंस आती है और मरियम की लाश लेकर चली जाती है। अब विंसन वापस से भीख मांगना शुरू कर देता है, लेकिन हम देखते हैं उसे कोई भी भीख नहीं दे रहा था, जिससे वो दुखी हो जाता है और अपने गले के उस कपड़े को निकाल कर फेंक देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं हॉस्पिटल में मरियम की लाश को हॉस्पिटल के कर्मचारी जलाने लगते हैं और मरियम की लाश के साथ वो मनहूस ड्रेस भी जलकर खाक हो जाती है। मरियम ने जिस दिन उस ड्रेस को पहना उस दिन उसकी मौत हो गई। अब हमें कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है और हमें एक आर्ट गैलरी का सीन दिखाया जाता है, जहां आर्ट एग्जीबिशन में हमें उसी पेंटिंग को दिखाया जाता है जिस पेंटिंग को उस दिन रूबी का पति ड्रॉ कर रहा था। हम उस आर्ट गैलरी में कुछ बच्चों को भी देखते हैं जो कि इस आर्ट को देख रहे थे। हम देखते हैं उस पेंटिंग में उसी ड्रेस का डिजाइन था जिस ड्रेस को सब मनहूस मना करते थे। विलियम पेंटिंग के बारे में बच्चों को बता ही रहा होता है कि तभी वहां पर हैरी भी आ जाता है और जैसे ही अब हैरी उस पेंटिंग को देखता है उसे उस पेंटिंग में वही ड्रेस का डिजाइन दिखाई देता है जिस ड्रेस को उसने उन लड़कियों पर देखा था। अब हैरी को पता नहीं क्या सोचता है कि वो उस पेंटिंग के पास आकर एक ब्लेड से उस ड्रेस पहनी हुई लड़की की ड्राइंग को काटना शुरू कर देता है और पेंटिंग को खराब कर देता है, जिसके बाद वो भागने की कोशिश करता है लेकिन पकड़ा जाता है। असल में अब उसे उस ड्रेस से नफरत हो गई थी जिस ड्रेस को देखकर उसे कभी अट्रैक्शन हुआ करता था। इसी के साथ ये कहानी ये फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट्स करके जरूर बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।